बिहार में इन्फ्लुएंजा वायरस और स्वाइन फ्लू के बाद अब कोरोना ने भी दस्तक दे दी है। काफी लंबे समय से कोरोना से छुटकारा पा चुके लोगों की मुसीबतें एक बार फिर बढ़ने वाली है। कोरोना संक्रमित मरीज मिलने के बाद स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। लोगों को सतर्क रहने की हिदायत भी दी जा रही है। आपको बता दें कि तीन अलग-अलग जिलों के रहने वाले व्यक्ति में कोविड के मामले देखने को मिले हैं। कोरोना वायरस के मरीज मिलने के बाद से स्वास्थ्य विभाग में भी हड़कंप मचा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग की चुनौती बढ़ गई है। साथ ही डॉक्टर इन्फ्लुएंजा वायरस से भी सतर्क रहने की हिदायत दे रहे हैं। मौसम में बदलाव हुआ है, जिस वजह से लोगों को सर्दी, खांसी और बुखार जैसी बीमारी का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन इसे नजरअंदाज करना आपको भारी भी पड़ सकता है। बताते हैं क्या कुछ तैयारी स्वास्थ्य विभाग के द्वारा कर ली गई है। वहीं दूसरी ओर कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद गाइडलाइंस को लेकर डॉक्टर्स क्या कह रहे हैं, सारी जानकारी आगे की रिपोर्ट में आपको हम देंगे। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। कोरोना के बाद भले देश में कई अलग-अलग वायरस ने दस्तक दिया हो, इन्फ्लुएंजा वायरस हो, एच थ्री एन टू या फिर स्वाइन फ्लू, सभी के मामले काफी तेजी से देश में फैल रहे हैं, जिसको लेकर पहले से ही सावधानी बरतने के लिए केंद्र सरकार ने बिहार सहित सभी राज्यों को अलर्ट कर दिया है। ऐसे में सावधानी बरतना बहुत अहम इसलिए भी होता जा रहा है क्योंकि सिर्फ देश में इन्फ्लुएंजा वायरस और स्वाइन फ्लू के मामले ही नहीं हैं, बल्कि कोविड के मामले भी सामने आ चुके हैं। कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आने से अब खतरा लगातार बना हुआ है। हालांकि इस बार भी लक्षण पहले की तरह ही हैं, लेकिन इस बार ये अधिक लंबे समय तक शरीर पर असर कर रहा है, क्योंकि सिर्फ कोविड ही नहीं, इस बार इन्फ्लुएंजा भी लोगों के शरीर पर अटैक कर रहा है, शरीर को कमजोर कर रहा है। बुखार, खांसी, जुकाम, सिर दर्द, गले में खराश के लक्षण धीरे-धीरे खतरनाक बनते जा रहे हैं और इसी को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी अलर्ट मोड में है। आपको बता दें कि बिहार में एक बार फिर कोविड ने दस्तक दे दी है। तीन कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने से राज्य सरकार की चिंता बढ़ गई है। पटना में कोविड के तीन मरीज मिले हैं। पीएमसीएच अस्पताल में दो मरीजों का फिलहाल इलाज जारी है और बाकी के मरीज किसी और अस्पताल में भर्ती हैं। पटना, भोजपुर और रोहतास जिले के रहने वाले तीन लोग कोविड की इस चपेट में आ चुके हैं। तो वहीं अगर देश की हम बात करें तो करीब 125 दिनों के बाद कोरोना के मामले मिले हैं। कोरोना के 885 मामले सामने आए हैं 125 दिनों के बाद। चार मरीजों की जान भी चली गई है। विशेषज्ञों की माने तो बदलते मौसम की वजह से एक बार फिर ये वायरस जन्म ले सकता है, इसीलिए लोगों को सतर्क रहने की हिदायत दी जा रही है। बिहार में भी स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों को खासा निर्देश देकर अलर्ट मोड में रहने को कहा है। अस्पताल में बेड की संख्या भी बढ़ा दी गई है। सिविल सर्जन की ओर से अस्पतालों में 24 घंटे मरीजों पर खास नजर रखने को कहा गया है। पीएमसीएच में भी इन्फ्लुएंजा से पीड़ित मरीजों के लिए 20 बेड रिजर्व करने को कहा गया है। अस्पताल प्रशासन की ओर से पूरी तैयारी कर सभी जिलों में इस वायरस के लक्षण को बताने और उससे बचने के लिए अभियान भी जल्द ही शुरू किया जाएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक एक तरफ बिहार में कोविड के मामले देखे जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ H three N two virus भी अपने चपेट में लोगों को लेने लगा है, यानी कि इन्फ्लुएंजा वायरस से भी लोग परेशान हैं। ये वायरस एक नॉन ह्यूमन इन्फ्लुएंजा वायरस है जो अक्सर सुअरों में फैलता है और धीरे-धीरे मनुष्य में भी ये जो वायरस है वो देखने को मिलता है। इसके लक्षण वायरल फ्लू वायरस की तरह ही होते हैं, जिसमें कि बुखार और सांस लेने में परेशानी, गले में दर्द, खांसी, नाक बहना, शरीर में दर्द, उल्टी या फिर दस्त जैसे लक्षण आपको देखने को मिलेंगे। लगातार वायरस से ग्रसित मरीजों को देखने के बाद अब लोगों को मास्क पहनने और भीड़ भाड़ से दूर रहने की सलाह दी जा रही है। जो कोविड के समय में गाइडलाइंस जारी की गई थी, उसी गाइडलाइंस को दोबारा फॉलो करने के लिए लोगों को कहा जा रहा है, यानी कि वो जो गाइडलाइंस थी उसे मानने को कहा जा रहा है। इन्फ्लुएंजा या कोविड के लक्षण अगर किसी व्यक्ति में नजर आए तो खुद से दवाई लेने के बजाय डॉक्टर के पास जाएं। इस वायरस से बचने के लिए आईसीएमआर ने एडवाइजरी भी जारी की है। डॉक्टर्स के मुताबिक इन्फ्लुएंजा के मरीजों में एक जैसे ही लक्षण पाए जा रहे हैं, जिसमें कि लोगों को खांसी हो रही है, गले में खराश, शरीर में दर्द, नाक से पानी आना। डॉक्टरों का कहना है कि इस वायरस के मरीज हर साल एक खास समय पर सामने आते हैं। ये ऐसा वायरस है जो समय के साथ म्यूटेट होते रहता है, लेकिन उस बार सिर्फ एक वायरस नहीं बल्कि दो तीन वायरस एक साथ लोगों पर अटैक कर रहा है। तो अब इस वायरस से खुद को बचाना है तो उसके लक्षण जानकर खुद से इलाज करने के बजाय आप डॉक्टर के पास जाएं। एहतियात बरतें। अगर कोई भी इस वायरस से ग्रसित होता है तो उससे दूरी बनाएं। बाकी डॉक्टर की सलाह पर समय पर दवा लें तो बीमारी आपके शरीर को कमजोर नहीं करेगी। बाकी केंद्र सरकार ने इन्फ्लुएंजा वायरस हो या फिर कोविड के मामले हो, इन सभी को देखते हुए बिहार सहित सभी राज्यों में अलर्ट जारी कर दिया गया है, क्योंकि महाराष्ट्र में भी कोविड के मामले लगातार देखने को मिल रहे हैं, बिहार में भी तीन मामले सामने आ चुके हैं। सभी राज्य अलर्ट मोड में हैं। बिहार में सिविल सर्जन को अस्पतालों में बेड और दवा की उपलब्धता बढ़ाने की सलाह दी गई है। 20 बेड को रिजर्व भी किया गया है। तो अब आगे से जुड़ी कोई नई जानकारी आती है तो आपको हम जरूर बताएंगे। तब तक आप सतर्क रहें, स्वस्थ रहें। इसके साथ हमें दीजिए इजाजत और बाकी खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।